नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है एडवोकेट Tribhuwen Kaushik. दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जो Bonded Labour Agreements हैं, जिनको आप लोग Bonded Labor कहते हैं, उनके बारे में क्या आपको पता है कि अगर आपने जो करार किया अपने एम्प्लॉयर के साथ और अगर आपने उसको पूरा नहीं किया तो एम्प्लॉयर यानी कि आपकी कंपनी का मालिक या आपकी कंपनी आपके खिलाफ रिकवरी सूट फाइल करके उस पैसे को आपसे ले सकती है। अगर आपको ये नहीं पता है दोस्तों तो ये वीडियो है सिर्फ आप लोगों के लिए। दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें। आइए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ऐसा है कि कुछ लोग जो है भ्रांति रखते हैं, यानी कि उनको कंफ्यूजन है Bonded Labour, क्योंकि उनका कहना है कि यार हमारे देश में तो Bonded Labour होती नहीं है। हाँ, ये बात सही है कि हिंदुस्तान में 1976 में जो एक कानून आया जिसको बोलते हैं Bonded Labour System Abolition Act 1976, उसके हिसाब से Bonded Labour को तो खत्म कर दिया, लेकिन अगर आपके एम्प्लॉयर ने अगर आपके साथ कोई अग्रीमेंट किया जो कि एक एक्सक्लूसिव अग्रीमेंट था आपके साथ, क्योंकि ऐसे अग्रीमेंट में दो पार्टी हैं, एक हैं आप जो कि हैं एम्प्लॉय, दूसरी हैं आपका एम्प्लॉयर। अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपके साथ कोई करार किया और उस करार के तहत आपने उस कॉन्ट्रैक्ट पे अगर आपने सिग्नेचर किया तो आपको जो भी उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं आपको उनको मानना पड़ेगा। ऐसा क्यों है? क्योंकि ये जो कॉन्ट्रैक्ट होता है एम्प्लॉयर वर्सेस एम्प्लॉय, ये कॉन्ट्रैक्ट होता है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जो है आपका 1872, उसके तहत ये करार होता है जिसमें आप एक पार्टी होते हैं यानी कि एम्प्लॉय एक पार्टी होता है और दूसरी पार्टी होती है एम्प्लॉयर। और इस करार के हिसाब से जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस इस करार पे लिखी होती हैं उन सारी टर्म्स एंड कंडीशंस को फुलफिल करना होता है दोनों पार्टियों को। अगर कोई भी पार्टी इसका ब्रीच करती है तो दूसरी पार्टी सिविल कोर्ट में जा सकती है आपके खिलाफ सूट की रिकवरी के लिए और उस करार की स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए। तो जब भी आप कोई अग्रीमेंट अपने एम्प्लॉयर के साथ साइन करें तो आप लोग इस बात का ध्यान रखें कि आप लोग जो है उसको ढंग से पढ़ें और उसको जो है आप लीगली भी वेट कराएं, क्योंकि जो आप बॉन्ड साइन कर रहे हैं अपने एम्प्लॉयर के साथ उसके आपको कॉन्सिक्वेंसेस झेलने पड़ सकते हैं। तो दोस्तों, ये था मेरा एक छोटा सा वीडियो ब्लॉग जो बात करता है कि जो बॉन्ड यानी कि बॉन्ड पे जो लोग काम करते हैं उन लोगों के लिए बॉन्ड साइन करना जो है एक दिक्कत हो सकती है, इसलिए उसको अच्छे तरीके से पढ़ें। दोस्तों, अगर आप ये मेरा वीडियो देख रहे हैं फेसबुक पे तो मेरे वीडियो को शेयर भी करें, लाइक भी करें, कमेंट भी करें। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।